नमस्कार मापरिया विहारी वियोज में आपका स्वागत है और उसके साथ ही काम कर रही है वही स्मार्ट प्रिपेट मीटर लग जाने से आम नागरिकों को काफी ज़्यादा सहूलेत मिली है जिसके तहट अब उपभोगता को कोई अतरिक्त शुल्क नहीं देना पड़ेगा साथ ही रेचार्ज के लिए भी परिशान होने की कोई ज़रूरत नहीं होगी इसी कड़ी में हमाज आपको एक ऐसे आप्रिकेशन के बार में बताने वाले हैं जिसके इस्तमाल से आप आसानी से अपने स्मार्ट प्रिपेट मीटर का रेचार्ज तो करी सकते हैं साथ ही अतिरिक्त पैसे देने से भी बत सकते हैं बरतमान समय में उर्जा विभाग की तरफ से राज़ानी पटना के अपार्टमेंट में स्मार्ट मीटर लगाने का काम जारी है वहीं उद्योग विभाग की तरफ से जारी किये गया स्मार्ट मीटर आप के माधियम से उपभोगता अब अपने जरूरत के हिसाब से रचार्ज कर पाएंगे इसके साथ ही अब जितने घंटे या जितने दिन बिजली का इस्तमाल नहीं होगा इसमें उर्जा की बजट तो होगी ही साथ ही उपभोगता के पैसे भी बचेंगे कई बार ऐसा देखा गया है कि जब ग्रहक को बिजली बिल थमाय जाता है तो वो इस बात से हैरान नजर आते हैं कि इतना बिजली की खपत आखिर उन्होंने कहा की और कैसे कर ली हाला के अब स्मार्ट मीटर आप के माध्यम से आपको इस बात की पलपल की जानकारी मिलेगी कि आपने कब कितनी बिजली का इस्तमाल किया है इतना ही ने अब उपभोगता इस आप के माध्यम से फ्री चार्ज शिकायत आदी सब कुछ आसानी से कर सकते हैं इसके साथ ही स्मार्ट प्रिपेड मीटर के रिचार्ज की राश्री खत्म होने के तीन निन पहले अब उपभुगताओं को मुबाइल नंबर पर रिचार्ज खत्म होने की जानकारी मिल जाएगी जिसके माधम से आप बिजरी कटने की समस्या से निजात पा सकते हैं सबसे खास बात यह है कि अक्सर बिजरी कटने के बाद आपको बिजरी विभाग के चपकर काटने पड़ते थे लेकिन स्मार्ट प्रिपेड मीटर लग जाने के बाद अगर कनेक्शन कट जाता है तो फिर से रिचार्ज कराने के लिए अतरिक्त समय भी दिया जाता है और यहा प्रिपेड कर साउथ पावर डिस्रिबिशन के महाप्रबंदक विलिप कुमार सिंग ने अपना वयान जारी किया है जिसके तहत उन्होंने बताया कि पहले लोगों में काफे शुकायत मिलती थी कि समय पर बिजरी बिल नहीं मिल रहा है ऐसे में स्मार्ट मीटर लगने से ल लगाय जा चुके हैं प्रात्मिक्ता के आधार पर बने अपार्टमेंट में स्मार्ट मीटर लगाय गया है अब लोगों के घर में भी स्मार्ट मीटर लगाने की शुरवात हो गई है विभाग के द्वारा लगातार मॉनिटरिंग की जा रही है कि लोगों को बहतर नेटव परक मिल सके और इसका ट्रायल भी चल रहा है ओन्लाइन बिलिंग सिस्टम को दुरुस्त करने की भी तैयारी है स्मार्ट प्रिपेट मीटर आज के समय में वक्त की मांग है समय के साथ सब कुछ स्मार्ट होता जा रहा है इसी कड़ी में बिज्री बिल उपभोगताओं को भी स साल दर साल बिज्री बिल जमा नहीं करने वाले लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है जिसके कारण बिज्री विभाग पर बढ़ रहे बोच को अब कम किया जा सकता है इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए देने वागताओं